Hello guys, welcome to JK study circle. और जैसा कि आप जानते हैं, हमारे इस चैनल पे इकोनॉमिक्स की लेक्चर सीरीज चल रही है और आज हमारे इकोनॉमिक्स का आई थिंक नाइन्थ लेक्चर है, जो है प्लांट और मार्केट इकोनॉमी। ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलो हम शुरू करते हैं आज का टॉपिक अपना प्लांट और मार्केट इकोनॉमी। सबसे पहले देखिए, प्लांट इकोनॉमी को हम सेंट्रल प्लांट इकोनॉमी और कम्युनिस्ट इकोनॉमी भी कहते हैं, ठीक है, और इसको कमांड इकोनॉमी भी कहते हैं, ठीक है। In a planned economy the factor of production is owned and manage by the government. Plan economy में क्या होता है, जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं वो मैनेज करती है government. Factor of production means कौन कौन से हो गए हमारे, जैसे हो गए कैपिटल हो गया, एंटरप्रेन्योर हो गया, लेबर हो गया, ठीक है, ये हमारे हो गए अपने ये फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है। अब how much produce and for whom to produce, इसमें क्या होता है, इस इकोनॉमी में ये देखा जाता है कि हमने कितना प्रोड्यूस करना है और किसके लिए प्रोड्यूस करना है, ये इकोनॉमी ये देखती है प्लांट इकोनॉमी, जिसको हम सेंट्रल प्लांट इकोनॉमी भी बोलते हैं। An economic system in which the element of an economic जैसे लाइबिलिटी, कैपिटल, नेचुरल रिसोर्स हो गए और सब्जेक्ट ऑफ द गवर्नमेंट, ये सब्जेक्ट होते हैं गवर्नमेंट के, इनको कंट्रोल और रेगुलेट कौन करती है, गवर्नमेंट करती है। किस किस पर्पस के लिए, design to achieve the objective of comprehensive plan of economic development, मतलब इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए ये प्लान मतलब रेगुलेट करती है गवर्नमेंट। इसकी एग्जांपल क्या है प्लांट इकोनॉमी की, प्लांट इकोनॉमी की एग्जांपल होगी क्यूबा होगी, नॉर्थ कोरिया होगी और साउथ यूनियन होगी, ठीक है। अब करेक्टरिस्टिक ऑफ प्लांट इकोनॉमी हम देखते हैं। Government creates a control economic plan, the sorry the government creates a central economic plan. The plan set economic and social goal for every sector and region of the country. Government क्या करती है, क्रिएट करती है इकोनॉमिक प्लान को। ये इकोनॉमिक प्लान किस लिए सेट किया जाता है, फॉर सोशल गोल। इसमें सिर्फ होता है, मतलब इसका मकसद होता है सेंट्रल प्लान का कि social welfare, maximum social welfare. ये प्रॉफिट मोटिव के लिए नहीं होता, ये मतलब होता है सोशल वेलफेयर के लिए, ठीक है। और ये एवरी सेक्टर और एवरी रीजन, कंट्री के हर एक रीजन और हर एक सेक्टर के लिए होता है। ये शॉर्ट टर्म प्लान होते हैं जो कन्वर्ट करते हैं गोल को एक्शनेबल ऑब्जेक्टिव में, ठीक है। The government allocate all resources according to the central plan. जो गवर्नमेंट एलोकेट करती है रिसोर्सेज किसके अकॉर्डिंग, सेंट्रल प्लान के according. It tries to nation capital, labour and natural resource in most efficient way possible. It seeks eliminate unemployment. इसमें गवर्नमेंट क्या करती है, एफिशिएंट यूज करती है किसका, कैपिटल का, लेबर का और नेचुरल रिसोर्स का, किस पर्पस के लिए कि हम अपने देश से अनएम्प्लॉयमेंट को रिड्यूस कर सकें, ठीक है। फिर next, The central government set priorities for a production of all goods and services. Central government क्या करती है? प्रायोरिटीज सेट करती है प्रोडक्शन के लिए, गुड्स एंड सर्विसेज के लिए। This include quotas and price control. ये इसमें क्या इंक्लूड होता है? कोटा होता है, कितना कोटा हमने प्रोड्यूस करना है और प्राइस इसमें कंट्रोल किया जाता है। It goals to is to supply through food, housing and other basic meets the needs of everyone in the country. इसमें इस गोल में क्या होता है? सप्लाई थ्रू फूड, ठीक है, हाउसिंग और बेसिक नीड्स जो हर एक बंदे को चाहिए होती है जो हमारे कंट्री में रह रहे हैं, इसका मोटो ये होता है, ठीक है। Businessman in the finance, utilities, automotive industries and owned and monopolised by the state authorities. ये सारी मतलब किसके अंडर होती हैं? जैसे फाइनेंस हो गया, यूटिलिटीज़ हो गया, ऑटोमोटिव इंडस्ट्रीज़ हो गया, ये सब मोनोपोली होती है स्टेट अथॉरिटीज़ की इसमें। अब क्या होता है इसमें? The government create law regulation and directive to enforce central plan. Government क्या करती है? लॉ बनाती है, उसको रेगुलेट करवाती है और डायरेक्टिव्स देती है इसको मतलब इन्फोर्स करने को सेंट्रल प्लान को। Business follow the plan production and having target they can't respond on their own to free market resources. अब यहाँ पे क्या करना पड़ता है, अगर बिजनेस है कोई, उसको प्रोडक्शन करने के लिए भी सबसे पहले गवर्नमेंट की मतलब परमिशन की ज़रूरत होती है, पर मार्केट इकोनॉमी में इसकी ज़रूरत नहीं होती। ये सेंट्रल प्लान्ड इकोनॉमी है, इसलिए इनको कुछ भी अगर प्रोड्यूस करना है तो उस या सर्विस कोई भी देनी है तो ये गवर्नमेंट डिसाइड करती है हमने क्या देना है, ठीक है, सेंट्रल प्लान्ड इकोनॉमी। अब इसकी एडवांटेजेस हम देखते हैं, एडवांटेजेस क्या होती हैं। Price are kept under control and thus everybody can afford to consume goods and service. इस इकोनॉमी में होता है जो प्राइस होते हैं वो कंट्रोल में होते हैं, क्योंकि इसको रेगुलेट कौन कर रही होती है, गवर्नमेंट कर रही होती है। और गवर्नमेंट का पर्पस क्या होता है, वो होता है social welfare, not a profit motto. So इसमें प्राइस कंट्रोल होते हैं कि हर एक बंदा कंज्यूम कर सके goods and services. There is less inequality of wealth, इसमें लेस इनइक्वालिटी ऑफ वेल्थ होती है। No duplication as the allocation of resources is central plan. इसमें कोई डुप्लीकेशन नहीं होता क्योंकि एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज कौन करता है, गवर्नमेंट करती है जो सेंट्रल प्लान होती है। Level low level of unemployment, इसमें लो लेवल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट होता है with regard to profit and without regard to profit. इसमें मतलब प्रॉफिट एंड लॉस मोटिव नहीं होता, इसमें मोटो होता है सोशल वेलफेयर का, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। मतलब जो होता है ये सेंट्रल प्लांट होता है, ये पर्पस ही इसका होता है सोशल वेलफेयर। अब इसकी एग्जांपल है, क्या है इसकी एग्जांपल, जो क्यूबा है, क्यूबा क्या करती है, offer free universal health coverage to their citizen. ये देती है यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज अपने हर एक सिटीज़न को, ठीक है।
अब इसकी डिसएडवांटेजेस क्या है? Consumer can not choose and only those thing and services are produce decided by the government. अब कंज्यूमर उसके बाद तो कोई चूज़ ही नहीं कर सकता, ये तो सब डिसाइड करेगी गवर्नमेंट के हमने क्या प्रोड्यूस करना है। इसमें लैक ऑफ प्रॉफिट मोटिव होता है, इससे क्या होता है कि फिर इनएफिशिएंट हो जाती हैं, ठीक है। Lot of time and money is wasted in communicating institution, ठीक है। फिर उसके बाद lack of competition hinder innovation. अब इसमें क्या होता है कि कंपटीशन ही नहीं होता तो इससे क्या होता है, इनोवेशन आ ही नहीं पाती, ठीक है। You can't oppose the decision made by a centrally planned economy, आप इस सेंट्रल प्लान के डिसीजन को अपोज भी नहीं कर सकते। अब उसके बाद क्या आ गया, market economy. अब market economy क्या होती है? Market economy in which production of good and services are directed by the law of supply and demand. इसमें क्या होता है कि जो होती है गुड्स एंड सर्विस की प्रोडक्शन किस पे डिपेंड होती है, सप्लाई और डिमांड। अगर हमारी सप्लाई, अगर हमारी डिमांड ज़्यादा होगी तो हम उतनी ही सप्लाई बढ़ा देंगे, और अगर हमारी डिमांड कम होगी तो हम अपनी सप्लाई कम कर देंगे। Economic activity is driven by principle that business will sell their product at the highest price that consumer attempt to purchase. इसका कहने का क्या मतलब है? इसका कहने का मतलब है जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है जो ड्रिवन होती है इस प्रिंसिपल से, जो उसमें क्या होता है, बिजनेस सेल करता है प्रोडक्ट को हाईएस्ट प्राइस पे that consumer attempt to purchase, मतलब कंज्यूमर इसको खरीदने में जिस क्षमता होती है तो वो उसको खरीद लेता है। इसका मतलब, इसका पर्पस ही होता है market economy का प्रॉफिट मोटो। इसमें होता है जितना ज़्यादा आप प्रॉफिट कमा सकते हो उतना कमाओ, ठीक है। Those product at lowest available at at the available price. अब जो क्या होता है कि कुछ आदमी नहीं खरीद पाते महंगे प्रोडक्ट, और इस market economy का क्या होता है कि हम उनको लोवेस्ट अवेलेबल जितना हम मतलब जैसे मैं एक फैक्ट्री वाला ओनर हूँ और अब मैं क्या करूँगा, मैं देखूँगा कि मैं एक प्रोडक्ट बना रहा हूँ और मैं कितना ही उसको कम कर सकता हूँ कि मेरा प्रॉफिट भी आए, मतलब इतनी प्राइस में रखूँ कि मुझे प्रॉफिट भी मिल जाए और अगला बंदा भी उसको ख़रीद पाए, ठीक है। इस market economy का ये पर्पस होता है, ठीक है। Capitalism require a market economy to set prices, distribute good and services. Capitalism में क्या होता है मार्केट में कि ये वो प्राइस मतलब खुद सेट करते हैं और डिस्ट्रीब्यूट करते हैं goods and services. Socialism and communalism need a command economy. Socialism और कम्युनलिज्म को ज़रूरत होती है कमांड इकोनॉमी की, ठीक है। To create central plan that guide economic division, ठीक है। फीचर ऑफ market economy क्या होता है, इसमें क्या होता है, नो गवर्नमेंटल इंटरवेंशन, इसको इसमें कोई गवर्नमेंटल इंटरवेंशन ही होती है। Market economy government is a facilitator not doer. Market economy क्या होता है, गवर्नमेंट फैसिलिटेट करती है ना कि प्रोडक्शन करती है। वो फैक्ट्री पे अपना डिपेंड है कितना प्रोडक्शन करना है या नहीं करना। It does not make the instrument and does not decide about production, ठीक है। इसमें क्या होता है, गवर्नमेंट डिसाइड नहीं करती production, utilization of resources, determination of price, employment, Distribution of benefit there is a personal freedom of people and business organization ये सब इस ऑर्गेनाइजेशन की फ्रीडम होती है, जो जो मर्जी इस पर डिसाइड करे। ठीक है, अब मार्केट लेड होती है ये the market is led by production utilization of resources pricing employment level और according to marketing demand and supply of good and service ये सब किसके अकॉर्डिंग होता है? ये सब, ये डिमांड एंड सप्लाई के अकॉर्डिंग होती है। अगर हमारी डिमांड बढ़ रही है तो उसी के साथ हम सप्लाई बढ़ाएँगे तो फिर उसी के साथ हम, हमें बंदे भी रखने पड़ेंगे एम्प्लॉयमेंट भी होगा, और डिमांड हाई हुई है तो प्राइस भी हम बढ़ाएँगे utilization of proper utilization of resources होगा। ये सब कौन डिसाइड करेगा? ये सिर्फ डिसाइड करेगा जो प्राइवेट प्लेयर्स होंगे वो डिसाइड करेंगे, ना कि गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, ठीक है। अब consumer sovereignty goods and service produce according to want इसमें क्या होता है? कंज्यूमर सोवरन होता है, जो मर्जी प्रोडक्ट खरीदे। अब इसमें ये पहले तो नहीं था, जैसे सेंट्रल प्लान में था कि गवर्नमेंट डिसाइड करेगी क्या प्रोड्यूस करेगी और क्या सर्विस देगी और क्या गुड्स बनाएगी। अब इसमें कंज्यूमर डिपेंडेंट जो मर्जी बनाए और जो मर्जी खरीदे, ठीक है? इस, इसमें गवर्नमेंट का कोई हाथ नहीं होता। अब पर्सनल फ्रीडम एंड मोटिव होता है people can do whatever they want ठीक है? फॉर एग्जांपल बिजनेस कर सकते हैं। परफेक्ट कंपटीशन होता है। Each industry has a large number of firm producing similar और होमोजेनियस प्रोडक्ट इसमें क्या होता है कि बहुत सारी industry large number of firms होती हैं जो सिमिलर और होमोजेनियस गुड्स बनाती हैं और उनमें कंपटीशन होता है। क्योंकि जैसे अगर मैं भी एक वही चीज़ बना रहा हूँ, आप भी वही चीज़ बना रहे हो कस्टमर तो जानता ही होगा कि इसका प्राइस क्या होगा। तो अब ना आप प्राइस बढ़ा सकते हो, ना मैं बढ़ा सकता हूँ। वो बात अलग है कि हम अगर कार्टल्स बना लें कि हम आपस में डिसाइड कर लें कि हम आपस में कंपटीशन नहीं करेंगे, वो जैसे कि मोनोपोली में होता था और ओलिगोपोली में होता था, वहाँ पे कार्टल्स बना देते थे तो उसमें नॉन प्राइस कंपटीशन होता था, ठीक है? तो वो हो जाए तो वो अलग बात है तो वैसे तो इसमें परफेक्ट कंपटीशन होता है between them on the basis of price quantities and qualities according to classical economist planned economy exist in market economy classical के अकॉर्डिंग जो प्लान्ड इकोनॉमी है वो एग्जिस्ट करती है मार्केट इकोनॉमी में। देखो ना कैसे, अब देखो चाहे हमारा प्रॉफिट मोटिव है, जो प्रोडक्ट मैं बना रहा हूँ होमोजेनियस प्रोडक्ट है वो आप भी बना रहे, अब आप भी प्राइस नहीं बढ़ा सकते और मैं भी प्राइस नहीं बढ़ा सकता। अगर बढ़ाऊंगा तो मेरा कस्टमर आपकी तरफ शिफ्ट हो जाएगा, अगर आप बढ़ाएंगे तो आपका कस्टमर मेरी तरफ शिफ्ट हो जाएगा। तो इनडायरेक्टली यहाँ पे प्लान्ड इकोनॉमी का कंसेप्ट आ गया कि इसमें प्राइस कंट्रोल, वहाँ पे क्या था प्लान्ड इकोनॉमी में यही था कि वहाँ पे प्राइस कंट्रोल होता है, तो ऑटोमेटिकली यहाँ प्राइस कंट्रोल हो गया। तो सो क्लासिकल का कहना भी सही है कि जो है प्लान्ड इकोनॉमी है वो एग्जिस्ट करती है मार्केट इकोनॉमी में। अब ठीक है, इसमें क्या होता है द राइट टू प्रॉपर्टी, इसमें राइट टू प्रॉपर्टी भी होता है। इसमें fundamental feature of capitalist economy is the right to property means land, factory, machinery, mines are under the private ownership. इसमें मतलब प्राइवेट बंदूकें होती है, beside the owner free to sell and dispose of hypocrisy, ठीक है, मतलब वो सेल कर सकता है, खरीद सकता है, बेच सकता है, ये उसके राइट होता है। पर प्लान्ड इकोनॉमी में ऐसा नहीं होता, उसमें गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए होती है।
अब एडवांटेजेस क्या हैं इसके मार्केट इकोनॉमी के? Goods and service produce according to consumer, consumer के अकॉर्डिंग इसमें गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस होती हैं और एफिशिएंट प्रोडक्शन होती है, ठीक है। Efficient production means reward the most efficient producer will earn more money than inefficient producer, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो जितना ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा उसको रिवार्ड दिया जाएगा और जो जितना कम प्रोड्यूस किएगा उसको कम, उसको रिवार्ड नहीं दिया जाएगा। तो इस, सो इस जब बंदे को पता होगा कि मुझे एंड में मतलब इंसेंटिव्स मिलेंगे या कुछ बोनस मिलेगा अगर मैं ज़्यादा प्रोड्यूस करूँगा, तो वो ऑटोमेटिकली ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा, तो इसमें एफिशिएंट प्रोडक्शन होगी, रिवार्ड इनोवेशन होगा, new exciting product will satisfy consumer demand better than existing producer, competitor will, वही मैंने जैसे बताया कि अब जो कम प्रोड्यूस करेगा उसको लास्ट में बोनस इंसेंटिव नहीं मिलेंगे और जो ज़्यादा करेगा तो उसको रिवार्ड मिलेगा, सो रिवार्ड इनोवेशन होगी, ठीक है। अब इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट में क्या होगा, market economy encourage successful business to invest up in coming in and coming companies thus increasing the qualities of production. अब क्या होगा, जैसे हम मार्केट इकोनॉमी में प्रोडक्शन हाई करेंगे हमारी कंपनी का नाम बढ़ेगा, जैसे हमारा प्रोडक्ट सेल हो रहे हैं अच्छे तरीके से, तो अब कुछ जैसे एफडीआई हम लाते हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आती है, तो लोग भी, बाहर के लोग भी हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करना पसंद करेंगे, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी। अब इसकी डिसएडवांटेजेस क्या है मार्केट इकोनॉमी के? डिसएडवांटेजेस है free market economy increase the gap between rich and poor, ये गैप क्रिएट कर देगी rich and poor. When firm and individual are able to produce and consume freely it make rich even richer. अब ये क्या होगा, uh, जब जैसे वो बना रहे हैं प्रोडक्ट, अब रिच रिच वो उसकी मतलब क्षमता है वो ख़रीद लेता है, तो वो ख़रीद सकता है, तो पुअर ख़रीद नहीं सकता, तो अब क्या होगा, उनमें गैप पड़ गया, एक तो गैप ये हो गया, तो ये इससे क्या होगा कि जो रिच होंगे, अब देखो अब जैसे रिच बंदे मेरा सामान खरीद रहे हैं, अगर मैंने प्राइस बढ़ा दी है तो रिच बंदे मेरी कंपनी से माल खरीद रहे हैं, अब मैं भी अमीर होता जा रहा हूँ, वो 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 भी प्रोडक्ट ले रहे हैं, अब गरीब एफर्ट ही नहीं कर सकता, वो और गरीब होता जाएगा, ठीक है। तो यही लिखा हुआ है, it make the rich even richer and because they have make more make decision making power and poor may become poor because of less decision making power. The market system allocates more goods and services to consumer have more money than others. वही जैसे मैंने बोला, उसके बाद ज़्यादा मनी होगी तो उसको ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज मिलेंगे, तो पुअर को मिलेंगी नहीं। अब फिर उसके बाद क्या हो गया, फ्री मार्केट में इनकरेज हार्मफुल गुड्स। अब फ्री मार्केट क्या करेगी, हार्मफुल गुड अब भी इनकरेज करेगी, जैसे कि अब इसका मतलब प्रॉफिट का होता है, तो अब लोग जैसे हो गए ड्रग्स, ड्रग्स को नारकोटिक्स ड्रग्स बनाना शुरू कर देंगी। अब इससे क्या होगा, the market will be ready to buy. अब इससे मतलब ड्रग से आपको पता है कितना प्रॉफिट आता है, तो इसको मार्केट रेडी हो जाएगी इसको बाय करने के लिए। Since poor firms will be Waiting to produce anything that is profit. अब क्या होगा कि फर्म वही चीज़ें बनाना शुरू कर देंगी जैसे कि जिनमें उनको ज़्यादा प्रॉफिट मिलता हो, चाहे वो ड्रग्स हों, चाहे जो मर्जी हो, इलीगल हो, वो भी करेंगी, ठीक है। इससे ये भी इसका साइड इफेक्ट है। Production may lead to negative externalities when firms are always trying to maximize their profit, they may ignore external cost like damage uh, the in investment. जब वो प्रॉफिट देखो, अब जब वो प्रॉफिट बन बना ज़्यादा वो करना शुरू कर लेंगी तो अब क्या होगा, उसमें एक्सटर्नल एक्सटर्नल कॉस्ट बढ़ जाएगी, तो ये क्या करेगी, इन्वेस्टमेंट को डैमेज करेगी, अनएम्प्लॉयमेंट होगी। अब देखो business in the economy will also employ those factor of production which will be profitable. अब बिजनेस का क्या मोटो होता है, बिजनेस का मोटो होता है प्रॉफिट। अब वही फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन लेगी जिससे उसको प्रॉफिट होगा। We may find a lot of unemployment as more machine and less labor will be used to cut the cost. अब क्या करेंगी, देखो जब ज़्यादा प्रॉफिट करना पड़ेगा, अब एक बंदा अगर काम करता है, वो एक बंदा मतलब फॉर एग्जांपल फैक्ट्री में एक दिन में दस शर्ट बनाता है, तो जब मशीन आ जाएगी तो वही बीस शर्टें बनाना शुरू करेगी। तो वो क्या करेंगे, वहाँ से लेबर को हटा देंगे, वहाँ पे मशीन प्रोड्यूस कर वहाँ लगा देंगे, प्लांट लगा देंगे, सेटअप करेंगे, तो वहाँ से उसकी उनकी प्रोडक्शन बढ़ेगी, तो वहाँ से अनएम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट होगी, ठीक है। ये था आज का लेक्चर हमारा इकॉनमी और market economy और Planned economy. अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, और अगर आप इस हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, best of luck.